आज मैं आपको विहारी के चैब्टर के प्रश्णोतर बता रही हूँ प्रश्णोतर इस प्रकार से हैं पहला प्रश्ण है चाया भी कब चाया ढूनने लगती है इसका उत्तर है जेट के महीने में प्रचंद गर्मी होती है सुर्य की तेज किन्नों से धर्ती जलने लगती है कहीं भी छाया दिखाई नहीं देती है ऐसा लगता है मानो छाया भी छाया ठून रही है सेकिंड कुश्यन है बिहारी की नाइका यह क्यों कहते है कही है सबो तेरो हेओ मेरे हे की बात स्पष्ट कीजे इसका उत्तर ऐसे लिखना होगा बिहारी की नाइका कंपकंपी और स्वेध के कारण कागज पर संदेश नहीं लिख पाते है किसी और के द्वारे संदेश विजवाने में उसे लज्जा आती है इसलिए रह कहती है कि विरह की इस अवस्था में उसके और उसके प्रेय के हालात समान से हैं यानि एक जैसे हैं इसलिए अपने हृदे से उसका हाल समझ जाएंगे थर्ड कुशन है सच्चे मन में राम बसते हैं दोहे के संधर्भा नुसार स्पष्ट कीजी इसका उतर बिहारी का कहना है कि माला जपने आतिलक लगाने जैसे बहे आडंबरों से किसी को भी इश्वर की प्राप्ती नहीं होती है जिस व्यक्ति का हरिदे एश्या, द्वेश, छल, कपट, वासन, आदे से मुक्त और स्वच्छ होता है उसी के मन में राम यानि इश्वर का वास होता है नेक्स्ट प्रिश्ण है गोपिया श्री कृष्ण की बांसुरी क्यों छुपा लेती है गोपिया श्री कृष्ण से बाते करना चाहती है वे श्री कृष्ण को रिजाना चाहती है परंतु श्रीक्रिश्ण जी को अपनी बांशुरी बेहत्रीय है और वे उसी में व्यस्त रहते हैं इसलिए उनका ध्यान अपनी और आकश्षित करने के लिए गुप्याँ श्रीक्रिश्न की बांशुरी को छिपा देती है फ्रिश्ण है बिहारी कवी ने सफी की उपस्तिती में भी कैसे बात की जा सकती है इसका वर्णन किस प्रकार से किया है अपने शब्दों में लिखिए इसका उत्तर इस प्रकार से लिखेंगे बिहारी ने बताया है कि सफी की उपस्तिती में भी संकेतिक माध्यम से बात की जा सकती है नायक सफी के सामने नायका को इशारे से मिलने को कहता है नायका भी इशारे से मना कर देती है उसके मना करने के भाव पर नायक रीज जाता है जिससे नायका खिजूटती है दोनों के नेत्र मिलते हैं जिससे नायक प्रसन हो जाता है और नायक का की आँखों में लज्जा आ जाती है भावस पस्ट कीजे मनाव नील मनी सैल पर आतपू पर्यो प्रभात इसमें उतर इस प्रकाश से लिखना चाहे इस पंक्ति में श्री क्रिश्न की तुलना नील मनी पर्वत से की गई है उनके आलोकिक स्वंदर्य को देखकर ऐसा प्रतीत होता है मनों नील मनी पर्वत पर प्राते कालीन सुझे की धूप फैली हुई हूँ नैश्ट प्रश्न है जगत्य तपवन सौकियो तीरग दाग निहाग इसका उतर इस प्रकाश से लिखेंगे बिहारी जे ने इस पंक्ति में बताया है कि ग्रिश्मरितु की प्रचंडता से पूरा जंगल तपवन बन गया है इस मुसीबत की घड़ी में सब जानवरों की दुश्मनी खतम हो गई है सांप, हिरन और सिंग सभी कर्मी से बचाव के लिए मिलजुल कर रहने लगे है कभी ने शिक्षा दी है कि हमें विपती की घड़ी में मिलजुल कर रहना चाहिए तिसरा प्रिश्ण है जब माला चापें तिलक सराई ना एकव कामूं मन काचै नाचै व्रथा सांचै राचै रामूं पिहारी का मानना है कि माला जपने और चापा तिलक लगाने जैसे बहे अडंबरों से इश्वर की प्राप्ती नहीं होते है ये सारे काम व्यार्थ हैं राम यानि इश्वर का आवास उस व्यक्ति के मन में होता है जिसका हरदे इश्या त्वेश चल कपट वासना आदी से मुक्त होता है